पिछले सीजन की दो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टीम, मैं बात कर रहा हूं Haryana Steelers and Jaipur Pink Panthers के बारे में। आखिर ये दोनों ही टीम्स कौन कौन से प्लेयर्स को रिटेन करेगी pro kabaddi सीजन ग्यारह के ऑक्शन से पहले? आइए इस वीडियो में दोनों ही टीम्स के रिटेन प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले हरियाणा स्टीलर्स के साथ। तो हरियाणा स्टीलर्स की टीम ने अपने नॉमिनेटेड एनवाईपीज अनाउंस कर दिया है pro kabaddi सीजन ग्यारह के लिए। तो तीन खिलाड़ी को साइन किया है। सबसे पहले विकास यादव हो गए जो कि रेडर है, पुणे से है, पुणे के एक यंग रेडर। फिर है नाना अभिषेक जो कि तमिलनाडु से है, ये भी रेडर है। एंड तीसरे खिलाड़ी साहिल नरवाल है जो कि ऑलराउंडर है, हरियाणा से आते हैं। तो तीन यंग प्लेयर्स को तीनों अलग अलग स्टेट से हरियाणा स्टीलर्स की टीम ने साइन कर लिया है। अब बात करते हैं एग्जिस्टिंग एनवाईपीज के बारे में जो पिछले सीजन नॉमिनेट हुए थे, इस बार एग्जिस्टिंग एनवाईपी में रिटेन हो गए। तो सबसे पहले है शिवम पतारे जो कि एक बहुत ही अच्छे रेडर है। सेकंड यहाँ पे हरदीप कंडोला है जो कि लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर है। तीसरे खिलाड़ी विशाल टेट जो कि रेडर है। एंड चौथे खिलाड़ी जिया सूर्या एन एस जो कि रेडर है। चारों प्लेयर्स की परफॉर्मेंस की बात की जाए तो शिवम पतारे ने सबसे अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया, तेईस मैच में एक सौ सोलह रेड पॉइंट स्कोर किए। एंड विशाल टेट ने तीन मैच में चौबीस रेड पॉइंट स्कोर किए। बाकी हरदीप एंड जया सूर्या एन एस में से किसी भी खिलाड़ी को खेलने का मौका नहीं मिला। एंड चारों ही खिलाड़ी का एक्सपेक्टेड रिटेंशन प्राइस इस सीजन के लिए नौ से दस लाख होने वाला है। अब बात करते हैं रिटेन यंग प्लेयर के बारे में। आखिर आरवाईपी रिटेंशन क्या होने वाला है इस बार हरियाणा स्टीलर्स का? सबसे पहले खिलाड़ी जो रिटेन हो गए वो है विनय तेवतिया। विनय तेवतिया एक बहुत ही अच्छे रेडर है एंड पांचवा स्ट्रेट सीजन हरियाणा स्टीलर्स के टीम से खेलते हुए दिख जाएंगे। पिछले सीजन तेईस मैचेस में एक सौ तिरसठ रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था। परफॉर्मेंस काफी ज्यादा इनका इंप्रूव हुआ एंड पिछले सीजन कैटेगरी सी में थे एंड मुझे लगता है कि कैटेगरी बी में आएंगे। एंड पिछला सीजन इनका रिटेंशन प्राइस पंद्रह से लेके बीस लाख तक के बीच में था एंड इससे ज्यादा इस बार इनको रिटेंशन का मिलेगा। फिर है दूसरे खिलाड़ी जयदीप दहिया जो कि लेफ्ट कवर पोजीशन के काफी बेहतरीन डिफेंडर है। पिछले सीजन को कैप्टन थे हरियाणा स्टीलर्स के एंड चौथा स्ट्रेट सीजन खेलेगी अगर हरियाणा की टीम इनको रिटेन कर लेती है। तेईस मैचेस में अड़सठ टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, कैटेगरी ए के डिफेंडर है एंड इस बार भी कैटेगरी ए में ही रहेंगे जयदीप दहिया। एंड पिछले सीजन इनका रिटेंशन प्राइस चालीस से पचास लाख के बीच में था एंड इससे ज्यादा इनको इस बार रिटेंशन का मिलेगा। एंड तीसरे खिलाड़ी है मोहित नांदल जो कि राइट कवर पोजीशन के डिफेंडर है। ये भी अपना चौथा सीजन हरियाणा से खेल सकते हैं अगर रिटेन हुए तो। एंड मोहित नांदल भी कप्तान थे पिछले सीजन हरियाणा स्टीलर्स के टीम के।
चौबीस मैचेस में सत्तर टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। पिछले सीजन कैटेगरी बी में थे एंड इस बार कैटेगरी ए में आएंगे, जिस हिसाब से इन्होंने परफॉर्मेंस दिखाया है। एंड पिछले सीजन इनका रिटेंशन प्राइस पैंतीस से चालीस लाख के बीच में था एंड इससे ज़्यादा ही रिटेंशन का प्राइस इनको मिलेगा अगर इस सीजन मोहित नांदल को हरियाणा स्टीलर्स की टीम ने रिटेन किया तो। अब यहाँ पे हम आ चुके हैं इलीट प्लेयर्स की तरफ, जिसे आप ई आर पी भी कह सकते हो। तो तीन खिलाड़ी रिटेन होते हुए दिख सकते हैं। सबसे पहले खिलाड़ी की बात की जाए तो सबसे पहले खिलाड़ी हो गए Rahul Sethpal, right corner position के डिफेंडर है एंड पिछले सीजन क्या ही इन्होंने परफॉर्मेंस दिखाया। तेईस मैचेस में तिहत्तर टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। पिछले सीजन कैटेगरी सी के डिफेंडर थे एंड परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन था, तो मुझे लगता है कि कैटेगरी ए में राहुल सेतपाल आएंगे। एंड ऑक्शन में इनको चालीस पॉइंट सात ज़ीरो लाख में हरियाणा की टीम ने खरीदा था एंड इससे ज़्यादा ही पंद्रह परसेंट आप और ऐड कर लो तो इससे ज़्यादा इनको पैसे मिलेंगे राहुल सेतपाल को अगर हरियाणा की टीम इनको रिटेन करती है तो। दूसरे खिलाड़ी की बात की जाए तो दूसरे खिलाड़ी है मोहित कालेट, जो कि लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर है। पिछले सीजन ऑक्शन में इनको खरीदा था एंड परफॉर्मेंस काफी अच्छा इन्होंने दिया। बाईस मैचेस में सैंतालीस टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया एंड ये भी कैटेगरी सी के डिफेंडर है एंड अगर इस सीजन रिटेन होते हैं तो कैटेगरी बी में आएंगे। एंड देखा जाए तो इनको ऑक्शन में बीस लाख में खरीदा था एंड अगर रिटेन हो जाते तो काफी कम पैसे में हरियाणा की टीम एक बेहतरीन लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन का डिफेंडर को रिटेन कर लेगी एंड अपने टीम में शामिल कर लेगी। एंड एक ऑलराउंडर जिसे मुझे लगता है कि हरियाणा की टीम जरूर रिटेन करना चाहेगी वो है आशीष नरवाल, जो कि ऑलराउंडर है। पिछले सीजन ऑक्शन में अनसोल्ड थे लेकिन सेकंड राउंड में इनको खरीद लिया एंड अठारह मैच में इन्होंने खेला, उन अठारह मैच में उन्नीस रेड पॉइंट्स एंड पच्चीस टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। ओवरऑल आप कह सकते हो कि ठीक ठाक परफॉर्मेंस इन्होंने दिया, कैटेगरी बी में थे एंड कैटेगरी सी में आ जाएंगे because performance थोड़ा सा डाउन था, तो आप कह सकते हो कि कैटेगरी बी के अकॉर्डिंग तो परफॉर्मेंस इनका नहीं था। ऑक्शन में इनको तेईस पॉइंट दो पाँच लाख में खरीदा एंड थोड़ा और अगर इनका पैसा इंप्रूव होगा तो मुझे नहीं लगता है कि इतने पैसे में एक खराब यहाँ पे परचेस होगा, एक अच्छा परचेस यहाँ पे होने वाला है अगर आशीष नरवाल को हरियाणा स्टीलर्स की टीम रिटेन कर लेती है। तो ओवरऑल आप समझ चुके हो कि हरियाणा की टीम अपने कोर प्लेयर्स को रिटेन करेगी, जैसे कि कोच मनप्रीत सिंह ज़्यादा चेंजेस करते हुए नहीं दिखते, खास करके डिफेंस में। तो एक right cover and left cover and एक राइट कॉर्नर एंड एक लेफ्ट कॉर्नर का जो डिफेंडर मेन डिफेंस लाइनअप है वो रिटेन होता हुआ दिख जाएगा। एंड रेडिंग में शिवम पतारे, विनय तेवतिया रिटेन हो गए। तो आपको क्या लगता है कौन कौन से प्लेयर्स को हरियाणा स्टीलर्स की टीम रिटेन करेगी, कौन से प्लेयर्स को रिलीज करेगी, आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। अब वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, Raja cricket analyst Telegram channel को आपने ज्वाइन नहीं किया तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो। अभी नेक्स्ट वीक से इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे का टी ट्वेंटी I series होगा जिसमें टीम इंडिया एक्शन में देखने को मिल जाएगी। काफी नए प्लेयर्स हैं एंड उस मैचेस के प्रेडिक्शन जानने के लिए आप Raja cricket analyst Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो। अभी काफी सारे टी ट्वेंटी लीग्स भी चल रहे हैं तो उसके भी मैचेस के प्रिडिक्शन काफ़ी अच्छे एक्यूरेसी के साथ आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जाइए एंड बिल्कुल फ्री में आप Raja cricket analyst Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो। अब बात करते हैं जयपुर पिंक पैंथर्स के बारे में। जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम कौन कौन से प्लेयर्स को रिटेन करेगी, शुरुआत करते हैं एग्जिस्टिंग एनवाईपीस के साथ। तो दो खिलाड़ी है, सबसे पहले है अभिजीत मलिक एंड दूसरे है अभिमन्यु रघुवंशी। दोनों ही खिलाड़ी यहाँ पे रेडर है एंड जिसमें अभिजीत मलिक को ही आ, खेलने का मौका मिला, पांच मैच खेले एंड इन पांच मैच में इन्होंने सोलह रेड पॉइंट स्कोर किया एंड अभिमन्यु रघुवंशी एक भी मुकाबला नहीं खेल पाए। एंड एक्सपेक्टेड रिटेंशन प्राइस वही होने वाला है, नौ से दस लाख के बीच में रिटेन होने वाले हैं। अब बात करते हैं आरवाईपी के बारे में, जिसे हम रिटेन यंग प्लेयर कहेंगे। तो सिर्फ एक ही खिलाड़ी रिटेन होगा, वो है Ankush Rathee. Left corner position के डिफेंडर है एंड अपना थर्ड स्ट्रेट सीजन खेलते हुए दिख जाएंगे। अगर जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम इनको रिटेन करती है तो बाईस मैच में सत्तर टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन था एंड पिछले सीजन इनका रिटेंशन का प्राइस तीस लाख था एंड इस बार अगर रिटेन हो गए तो और भी ज्यादा इनको पैसा मिलेगा रिटेन होने के लिए। अब आ चुके हैं हम ई आर पी की तरफ, जिसे हम इलीट प्लेयर्स का रिटेंशन भी कह सकते हैं। तो जो सबसे पहला रिटेन प्लेयर होगा वो है अर्जुन देसवाल। काफी बेहतरीन रेडर है एंड पिछला सीजन भी काफी अच्छा इनका गया था। तेईस मैचेस में दो सौ छिहत्तर रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। कैटेगरी ए के रेडर है एंड इस बार भी कैटेगरी ए में ही रहने वाले हैं। एंड ऑक्शन की बात की जाए तो ऑक्शन में तो नहीं गए, इनको रिटेन ही किया गया। एक पॉइंट एक छह करोड़ में इनको रिटेन किया एंड अगर रिटेन होते हैं तो और भी ज़्यादा इनको पैसा मिलेगा अर्जुन देसवाल को। एंड जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम डेफिनेटली इनको और भी ज़्यादा अमाउंट देने के लिए रेडी होगी, ऑक्शन में तो जाने नहीं देगी। दूसरे खिलाड़ी की बात की जाए तो दूसरे खिलाड़ी है सुनील कुमार, जयपुर पिंक पैंथर्स के कप्तान, राइट कवर के बेहतरीन डिफेंडर। पिछले सीजन तेईस मैचेस में पचपन टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, कैटेगरी ए के डिफेंडर है एंड इस सीजन भी कैटेगरी ए में ही इनको रखा जाएगा। रिटेन इनको किया गया था पिछले सीजन निन्यानवे लाख में एंड अगर इस बार रिटेन होते हैं तो आप कह सकते हो कि सवा एक करोड़ इनका रिटेंशन प्राइस होगा एंड जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम डेफिनेटली इनको इतने अमाउंट में रिटेन करेगी। एक कप्तान का ऑप्शन देते हैं एंड एक काफी अच्छा परफॉर्मेंस राइट कवर पोजीशन पे भी दे रहे हैं। तो ये जो दो कैटेगरी ए के प्लेयर्स है वो तो रिटेन हो जाएंगे एंड आपको पता है कि इलीट प्लेयर्स में हर एक कैटेगरी से मैक्सिमम दो ही प्लेयर्स रिटेन हो सकते हैं। अब कंफ्यूजन आता है रेजा मीर बघेरी पे। Reza Mir Bagheri left cover position के डिफेंडर है। परफॉर्मेंस की बात की जाए तो बाईस मैचेस में साठ टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया।
पिछले सीजन इनको रिटेन किया गया था उनतीस पॉइंट चार आठ लाख में। अब कंफ्यूजन कहाँ आता है, पिछले सीजन कैटेगरी सी में थे एंड परफॉर्मेंस बहुत अच्छा, साठ टैकल पॉइंट स्कोर किया। अब दो चीजें, अगर कैटेगरी ए में आते हैं रेजा मीर बगेरी इस सीजन के रीकैटेगराइज प्लेयर लिस्ट में, तो रेजा मीर बगेरी ऑक्शन में जाएंगे, जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम चाह के भी इनको रिटेन नहीं कर पाएगी। एंड अगर कैटेगरी बी में आते हैं तो रेजा मीर बगेरी हो गए रिटेन, because category A के जो दो प्लेयर्स रिटेंशन थे अर्जुन देसवाल एंड सुनील कुमार, वो तो रिटेन हो जाएंगे एंड कैटेगरी बी से रेजा मीर बगेरी हो जाएंगे। तो उम्मीद आप समझ गए होंगे, अगर कैटेगरी ए में आएंगे तो रेजा रिलीज हो गए एंड अगर कैटेगरी बी में आएंगे तो रेजा मीर बगेरी रिटेन हो जाएंगे। एंड आखिरी प्लेयर की बात की जाए तो आखिरी प्लेयर है वी अजीत कुमार, जो कि काफी अच्छे रेडर है, तमिलनाडु के रेडर है एंड उन्नीस मैच में अस्सी रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। पिछले सीजन कैटेगरी बी में थे एंड इस बार भी कैटेगरी बी में ही वी अजीत कुमार हो गए एंड कोई दिक्कत नहीं होगा, कैटेगरी बी से कोई खिलाड़ी रिटेन नहीं हुआ है तो वी अजीत कुमार रिटेन हो गए। एंड पिछले सीजन इनका रिटेंशन का प्राइस था सैंतीस पॉइंट दो तीन लाख। तो जयपुर पिंक पैंथर्स के ओवरऑल इलीट प्लेयर्स के रिटेंशन की बात की जाए तो कैटेगरी ए से दो प्लेयर्स एंड कैटेगरी बी से एक खिलाड़ी रिटेन होगा जो कि वी अजीत कुमार है। अब रेजा मीर बगेरी होल्ड पर रह सकते हैं, अगर कैटेगरी बी में हुए तो कैटेगरी बी में रिटेन हो जाएंगे एंड अगर कैटेगरी ए में हुए तो रेजा मीर बगेरी रिलीज हो सकते हैं। तो आपको क्या लगता है जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम अपने कोर को रिटेन करेगी या फिर एक नया स्टार्ट करेगी, नए प्लेयर्स को बिल्ड करेगी? आप अपने राय कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड नेक्स्ट वीडियो होने वाला है पटना पायरेट्स एंड पुनेरी पलटन के बीच में। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, कौन कौन से बड़े प्लेयर्स रिलीज हो गए, रिटेन हो गए, वो आपको इस वीडियो में जानने को मिल जाएगा। एंड अभी फिलहाल के लिए आपने गुजरात जायंट्स एंड दबंग दिल्ली का रिटेन प्लेयर्स का वीडियो नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। एंड राइट साइड पे चैनल का जो लेटेस्ट वीडियो है वो शो हो रहा होगा, उसे क्लिक करके आप देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ उसी वीडियोज में। Thanks for watching.